सुपर डुपर एक्साइटेड है। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं इस चैनल में पहली बार आए हैं, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे और शेयर ज़रूर कर देंगे। आज के दोनों आर्टिकल्स बहुत प्यारे आर्टिकल्स हैं जो हम आज के सेशन में करने वाले हैं। तो आर you excited? चलो सबसे पहले करते हैं वोकैबुलरी। पहला वर्ड है ऑब्स्टिकल्स। ऑब्स्टिकल्स का मीनिंग क्या होता है? रुकावटें। तो जो रुकावटें हैं, जो बाधाएं हैं, उनको आप क्या बोलोगे? ऑब्स्टिकल्स। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। तो वो चीज़ें जो आपकी प्रोग्रेस को क्या करती हैं? ब्लॉक करती हैं, हिंडर करती हैं, रोकती हैं। हिंडर के सिनोनिम्स बताओ मुझे। एक वर्ड बहुत बार एग्जाम में आता है, स्टिमी करती है, यस, आपकी प्रोग्रेस को कंटेन करती है, चेक करती है आपकी प्रोग्रेस को, कर्ब करती है आपकी प्रोग्रेस को, ऑब्स्ट्रक्ट करती है आपकी प्रोग्रेस को, थ्वार्ट करती है आपकी प्रोग्रेस को, थ्रॉटल करती है आपकी प्रोग्रेस को। इसका मतलब आपकी प्रोग्रेस को जो चीज़ रोकती है उसको क्या बोलते हैं? ऑब्स्टिकल्स। ये सारे के सारे वर्ड्स का पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? ये सारे के सारे आपके वर्ब्स हैं। बैरियर्स, हर्डल्स, इम्पेडिमेंट्स में डबल स्टार मार्क करो। इम्पेडिमेंट्स क्या होते हैं? रुकावटें। अच्छा, हर्डल्स आपने देखा कोई रेस होती है, दो लोग रेस कर रहे होते हैं तो बीच बीच में हर्डल्स लगाए जाते हैं, जैसे ऐसे लगाया, ऐसे लगाया, ऐसे लगाया, इसके ऊपर से फिर कूद के जाना होता है, तो इनको क्या बोलते हैं? हर्डल्स। तो हर्डल्स क्या कर रहे हैं? आपकी स्पीड को कम करने के लिए हैं, आपकी रुकावटें हैं। एंटोनिम्स हेल्प करने वाली चीज़, एड्स, असिस्टेंसेस, एडवांटेजेस, जो चीज़ आपको हेल्प करे। तो despite the obstacles in her path, उसके रास्ते में रुकावटें थी, उसके बावजूद भी वो फोकस्ड थी किस पे? अपने गोल्स पे। एफिलिएट, एफिलिएट मीन साथी, कोई आपसे अटैच्ड है, कोई आपका साथी है, तो वो कौन हो गया? एफिलिएट हो गया। अब इस वर्ड को आप वर्ब की तरह भी यूज़ कर लेते हो, इस वर्ड को एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ कर लेते हो, इस वर्ड को नाउन की तरह भी यूज़ कर लेते हो। तीनों तरीके से ये वर्ड आपका यूज़ हो जाता है। तो किसी को अटैच करना, कनेक्ट करना, एसोसिएट, पार्टनर, एली वर्ड पे डबल स्टार मार्क करो, बहुत बार एग्जाम में आया है। एली वर्ड का मीनिंग क्या होता है? फ्रेंड। तो दुश्मन को क्या बोलते हैं? बता सकता है वो दुश्मन को क्या बोलते हैं? दुश्मन को बोलते हैं foe, F O E. Foe is what? Enemy. मैं तेरा दुश्मन, दुश्मन तू मेरा। एंटोनिम सेपरेट, अलग अलग, डिटैच अलग अलग कर देना, डिसएसोसिएट कर देना, अलग अलग कर देना। तो कंपनी ने डिसाइड किया कि वो मिल जाएगी, एसोसिएट करेगी बहुत सारी इंटरनेशनल फर्म्स से। यहाँ पे एफिलिएट कैसे यूज़ हुआ है? वर्ब की तरह यूज़ हुआ है। इनकॉन्सिक्वेंशियल, तो कॉन्सिक्वेंशियल क्या होती है? कोई चीज़ कॉन्सिक्वेंशियल होती है मतलब इंपॉर्टेंट होती है। समथिंग इज इंपॉर्टेंट, इसका मतलब वो क्या है? कॉन्सिक्वेंशियल है। इन लगा दिया, इसका मतलब नॉट इंपॉर्टेंट। तो कोई चीज़ जो इंपॉर्टेंट नहीं है वो क्या है? इनकॉन्सिक्वेंशियल है। लास्ट में ए एल लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एडजेक्टिव।
Not important और सिग्निफिकेंट, कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। ट्रिवियल है, मामूली सी है, इनसिग्निफिकेंट है, नेग्लिजिबल है, मामूली का एक वर्ड होता है, पेटी है, बहुत ही मामूली सी है। अच्छा, बहुत ही थोड़े से का एक वर्ड होता है, बहुत बार एग्जाम में आता है, मियागर। इस वर्ड को डबल स्टार मार्क करके लिखिएगा। मी, इसका मीनिंग क्या होता है? Something which is very less, कोई जो बहुत ही कम अमाउंट में है। एंटोनिम सिग्निफिकेंट है भाई, इंपॉर्टेंट है, सब्सटैंशियल है, इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट के कुछ वर्ड्स और देखते हैं, चलो। क्रूशियल है, वाइटल है, इसेंशियल है। एक वर्ड जो बहुत बार एग्जाम्स में आता है, इनडिस्पेंसिबल है। सारे शब्दों का मीनिंग क्या होता है? वो चीज़ कैसी है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो मिस्टेक थी वो इंपॉर्टेंट नहीं थी ओवरऑल प्रोजेक्ट के रिजल्ट में, मिस्टेक इंपॉर्टेंट नहीं थी। अच्छा, मिस्टेक का एक ग्रामर का क्वेश्चन आता है, आ, जहाँ पे ऐसे बहुत बार लिखा होता है बिग ब्लंडर। मैंने क्या कर दिया, एक बिग ब्लंडर कर दिया। तो यहाँ पे ग्रामेटिकल मिस्टेक है, एरर है। ब्लंडर का ऑटोमेटिकली मतलब होता है बिग मिस्टेक, ब्लंडर का मतलब ही होता है बड़ी गलती, तो यहाँ पे बिग नहीं लगाते। तो ब्लंडर स्मॉल नहीं हो सकता, ब्लंडर बिग नहीं हो सकता, ब्लंडर सिर्फ ब्लंडर होता है, जिसका मीनिंग होता है बहुत बड़ी मिस्टेक। अच्छा, एक सोशल ब्लंडर का एक वर्ड होता है, बहुत बार एग्जाम्स में आता है, इसको डबल स्टार मार्क करके लिखिएगा। सोशल ब्लंडर मीन्स आपने सबके सामने बहुत बड़ी गलती कर दी, ऐसी गलती कर दी कि लोग आपके ऊपर हंस रहे हैं। उसका वर्ड होता है फॉक्सपा, पी ए एस होता है, एस साइलेंट होता है। वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, ये एक फॉरेन वर्ड है। फॉरेन वर्ड का मीनिंग क्या है? ये एक दूसरी लैंग्वेज का वर्ड है, बट इंग्लिश में हम इसको यूज़ करते हैं, फॉक्सपा। फॉक्सपा का मीनिंग क्या होता है? सोशल ब्लंडर। चलो, next word is lopsided. Lopsided का मतलब क्या है? बैलेंस्ड नहीं है। बैलेंस्ड नहीं है मीन्स एक तरफ ज़्यादा है, एक तरफ कम। एक इसका वर्ड होता है, बहुत बार एग्जाम में आता है, स्क्यूड है। स्क्यूड का मतलब भी क्या होता है? बैलेंस नहीं है, एक तरफ ज़्यादा है, एक तरफ कम है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? ये वर्ड आपका एडजेक्टिव हो गया। तो अनइवन है, डिस्प्रपोर्शनेट है, अनइवन है, बैलेंस नहीं है, एसिमेट्रिकल है। एंटोनिम्स बैलेंस्ड है, सिमेट्रिकल है, इक्वल है। तो जो एक तरफा कंपटीशन था वो क्या कर रहा था? सिर्फ कुछ ही स्किल्ड पार्टिसिपेंट्स को फेवर कर रहा था। एक्सट्रैक्ट करना, किसी चीज़ को निकालना। एक्सट्रैक्ट को आप वर्ब की तरह भी यूज़ करते हो, नाउन की तरह भी यूज़ करते हो। जैसे कि आपके जो आर्टिफिशियल जूसेस आते हैं, जो पैक्ड जूसेस आते हैं, उनमें कहते हैं नेचुरल फ्रूट का एक्सट्रैक्ट होता है। मतलब फ्रूट नहीं होते वो, फ्रूट के जूस नहीं होते, फ्रूट का एक्सट्रैक्ट होता है, उसको सुखाते हैं, प्रिजर्वेटिव्स ऐड करते हैं, फिर डाल देते हैं। नेचुरल फ्रूट एक्सट्रैक्ट। तो एक्सट्रैक्ट का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को निकालना। टू रिमूव और take out specially by effort और फोर्स। रिमूव करना, विड्रॉ करना, ऑब्टेन करना, निकालना। एंटोनिम्स इंसर्ट करना, एम्बेड करना। तो उन्होंने बहुत वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन निकाल ली, कहाँ से? एक्सपेरिमेंट से। तो एक्सपेरिमेंट से उन्होंने बहुत ही वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन निकाल ली, वो मैनेज कर पाए।
Reckoning very important word. Reckoning का मीनिंग क्या होता है? कैलकुलेशन। आप किसी चीज़ को कैलकुलेट कर रहे हो, इसका मतलब आप उसको रेकन कर रहे हो। अब देखो ये V one plus I N G है, V one plus I N G है तो किसकी तरह यूज़ हो सकता है? नाउन की तरह यूज़ हो सकता है। तो किसी चीज़ को कैलकुलेट करना, एस्टिमेट करना, कैलकुलेशन, असेसमेंट, इवैल्यूएशन। तो देखो पता है ना असेस, असेस का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को इवैल्यूएट करना, किसी चीज़ की जांच करना, ये सिर्फ वर्ब होता है। एक्सेस, डबल सी आ गया, ये वर्ब भी होता है, नाउन भी होता है। इसका मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को यूज़ करना। ये एक्सेस, ये आपका एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है कोई चीज़ बहुत ज़्यादा अमाउंट में है, more than what is required. ये क्या होता है? ये, ये वाला एक्सेस होता है। एंटोनिम्स क्या होगा? गेस वर्क है, हैफजर्डनेस, अजीब सी चीज़ें, इवैल्यूएशन कुछ भी नहीं है। गेस का एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड बहुत बार एग्जाम्स में आता है, डबल स्टार करके मार्क कीजिएगा, सरमाइज। अगर आप किसी चीज़ को सरमाइज कर रहे हो, इसका मतलब आप उस चीज़ को क्या कर रहे हो? गेस कर रहे हो। तो आफ्टर मच रेकनिंग, बहुत सारे इवैल्यूएशन के बाद उन्होंने डिसाइड किया कि वो प्लान के साथ आगे बढ़ेंगे। समझ आ रही है ना सभी को वोकैबुलरी? बहुत अच्छी वोकैबुलरी है, बहुत इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है। वोकैबुलरी तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के आर्टिकल्स बड़े प्यारे हैं, हमको बड़ा मजा आएगा आज के आर्टिकल्स पढ़ने में। अगला वर्ड है ओवरहॉल। ओवरहॉल का मतलब क्या होता है? कोई आपके घर में पंखा है, वो पंखा क्या हो गया? खराब हो गया। आपने उस पंखे को हटाया, निकाला, उसको रिपेयर किया और वापस लगा दिया। तो आपने पंखे को क्या किया? ओवरहॉल करने के लिए हटाया। ओवरहॉल मीन्स किसी चीज़ को हटाना और एग्जामिन करना और फिर उसमें इंप्रूवमेंट करना, उसको क्या बोलते हैं? Overhaul. Part of speech noun है। रिवैम्प बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। इंप्रूव करना, रिफॉर्म इंप्रूव करना, रेनोवेट नया कर देना। एंटोनिम्स निग्लेक्ट कर दिया, इग्नोर कर दिया, कोई भाव ही नहीं दिया। अच्छा, इग्नोर के मुझे दो ईडियम्स बताना। किसी चीज़ को इग्नोर करना is turn a deaf ear, अपना बहरा वाला कान आपने उसकी तरफ कर दिया, या फिर टर्न अ ब्लाइंड आई, अनदेखा कर दिया उसको, अपनी अंधी वाली आंख उसकी तरफ कर दी। दोनों ही इडियम्स का मीनिंग क्या होता है? आप किसी चीज़ को क्या कर रहे हो? इग्नोर कर रहे हो। तो एजुकेशन सिस्टम को क्या चाहिए? एक कंप्लीट रिफॉर्म चाहिए जिससे कि मॉडर्न डिमांड्स को मीट किया जा सके। Next word is obscure. Obscure means कोई चीज़ क्लियर नहीं है, समथिंग इज नॉट क्लियर, इसका मतलब वो कैसी है? ऑब्सक्योर है। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड। हाँ, एक वर्ड होता है एम्बिगुअस, बहुत बार एग्जाम्स में आता है। इसमें रूट वर्ड है एम्बी। एम्बी रूट वर्ड का मीनिंग होता है बोथ।
तो एम्बिगुअस का मतलब क्या होता है? जिस चीज़ के दो मीनिंग्स निकल सके, मतलब आपको क्लियर नहीं है मैंने कौन से वाले मीनिंग की बात करी। मैंने बोला मुझे सोना चाहिए, आपको नहीं समझ में आ रहा मैं गोल्ड की बात कर रही हूँ या मैं स्लीप की बात कर रही हूँ, सोने की बात कर रही हूँ। Ambiguous means vague, means unclear. एक और वर्ड होता है इसका इक्विवोकल। इक्विवोकल का मतलब भी क्या होता है? वो चीज़ आपकी क्लियर नहीं है, नॉट क्लियर और easy to understand. Antonyms clear है, ऑब्वियस है, एविडेंट पे डबल स्टार मार्क करो, एविडेंट मीन्स बिल्कुल क्लियर है। तो ऑथर का जो अर्ली वर्क था वो क्लियर नहीं था, लेकिन समय के साथ उसे क्या मिल गई? पॉपुलैरिटी मिल गई। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया ऑब्सक्योर का? Yes, it is an adjective. Expedite करना, किसी चीज़ को जल्दी जल्दी करवाना, please expedite the process means इसको जल्दी जल्दी करवाओ ना। एक्शन की बात कर रहे हैं, part of speech is verb, to speed up the process of something. Hasten करना, एक्सेलरेट करना, क्विकन करना मीन्स जल्दी जल्दी करवाना। एंटोनिम्स डिले कर दिया, हिंडर कर दिया, रोक दिया, ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया, रोक दिया। पोस्टपोन की एक वर्ब क्या होती है? पुट ऑफ कर दिया, फ्रेजल वर्ब। पुट ऑफ करने का मतलब भी क्या होता है? पोस्टपोन कर दिया। अच्छा, कॉल ऑफ का मतलब क्या होता है? कॉल ऑफ इज कैंसिल कर दिया। पुल ऑफ बताओ, बहुत बार पढ़ा है एडिटोरियल में। पुल ऑफ इज आप सक्सेसफुल हो गए उस काम को करने में, आप सक्सीड कर गए, you managed to pull off. तो नई टेक्नोलॉजी से क्या हो सकता है? जल्दी जल्दी हो सकता है अब डेटा एनालिसिस रिसर्च में। Stalwart, very important word, double star mark कीजिए। मतलब जो इंसान आपके साथ खड़ा रहे, हर समय आपके साथ हो, वो आपका कैसा सपोर्टर है? स्टालवर्ट सपोर्टर है। Means adjective, someone who is loyable, sorry loyal, जिस पे आप भरो-, भरोसा कर सको, रिलायबल है, विश्वास कर सकते हो, हार्ड वर्किंग है, फिजिकली स्ट्रांग भी इसका मतलब होता है, डिपेंडेबल, आप उस पर डिपेंड हो सकते हो, रोबस्ट है, स्ट्रांग है, स्टेडफास्ट है, आपके साथ बना रहेगा, कभी आपको छोड़ के नहीं जाएगा। एंटोनिम्स वीक है, अनरिलायबल है, डिसलॉयल है, नहीं विश्वास कर सकते उस पर। तो वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्टर रहा है ऑर्गेनाइजेशन का सालों से, तो इतने सालों से वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्टर रहा है। अच्छा, ये बात समझ में आती है सभी को? जब भी फॉर लिखा हो और वो टाइम के बारे में बता रहा हो और एक्शन कंप्लीटेड हो, तो जो हम टेंस यूज़ करते हैं वो परफेक्ट या परफेक्ट कॉन्टिन्यूस ही कर सकते हैं और कोई टेंस यूज़ नहीं कर सकते। तो जब भी फॉर या सिंस आपका लगा हो और वो टाइम के बारे में बता रहा हो, एक्शन कंप्लीटेड हो, तो आप सिर्फ और सिर्फ यही दोनों टेंसेस यूज़ कर सकते हैं। इसीलिए ऑथर ने यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज़ किया, हैज़ बीन। Is अगर यहाँ पे यूज़ किया गया होता तो वो गलत होता। फ्रेजल वर्ब्स पे आते हैं। ब्लर्ट आउट मीन्स मुंह फट की तरह कुछ भी बोल देना, बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देना, ब्लर्ट आउट कर देना। बॉयल डाउन टू मतलब इतना सब कुछ सुन लिया, अब इसके बाद इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को कि मैं समरी बता देती हूँ तुमको। तो all of this boils down to this one point, ये सब कुछ एक ही पॉइंट है, पूरा का पूरा पैसेज ऑथर ने बोल दिया, लेकिन अगर हम बॉयल डाउन करें तो हमें सब एक ही बात समझ में आती है कि ऑथर किसके फ़ायदों की बात कर रहे हैं। तो बॉयल डाउन टू भी समराइज कर देना या फिर सिर्फ इंपॉर्टेंट बातें बताना।
Bottle up, ये आपका गला है, आपने अपने गले में क्या किए हुए हैं, इमोशंस छुपा के रखे हुए हैं। बॉटल अप बंद करके, बॉटल को बंद करके अपने इमोशंस छुपा के रखे हैं, बाहर निकलने ही नहीं दे रहे अपने इमोशंस को। इमोशंस हिडन और सप्रेस्ड। ब्रश ऑफ कर देना, कोई चीज़ थी, आपका ये ब्रश था, आपने उसको ब्रश ऑफ कर दिया, मीन्स ब्रश से हटा दिया, मीन्स इग्नोर कर दिया, डिसमिस कर दिया, कोई वैल्यू ही नहीं दी उस चीज़ को। Idioms, Rome wasn't built in a day. भाई हर चीज़ में टाइम लगता है, patience is very much required. सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? पेशेंस। हर चीज़ में टाइम लगता है, कोई चीज़ दो दिन में नहीं हो सकती, पाँच दिन में नहीं हो सकती। It takes time and effort. A penny for your thoughts means जो तुम सोच रहे हो उसको सबके साथ शेयर तो करो। Asking someone to share their thoughts. Cat got your tongue, बिल्ली ले गई क्या तुम्हारी जुबान को, तुम बोल क्यों नहीं रहे हो, कुछ तो बोलो। तो आप सामने वाले से पूछ रहे हो कि भाई तुम क्यों बात नहीं कर रहे हो, तुम अचानक से चुप क्यों हो गए हो। Cat got your tongue. Put the best foot forward means अपनी बेस्ट कोशिश कर देना, बहुत बढ़िया शुरुआत करना, अपना बेस्ट देना। Start impressively. Bear the palm, bear means मिल गया, पाम मिल गया मतलब आपको प्राइज मिल गया, आप जीत गए। टू विन और टेक द प्राइज।